नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। वैसे आगे बढ़ने से पहले आप सभी को नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं। उम्मीद है कि नया साल आप सभी के लिए मंगलमय रहेगा और आपकी जो भी इच्छा है या जो भी आपका न्यू ईयर रेजोल्यूशन है वो आप सभी आसानी से हासिल कर पाएंगे। इसी के साथ ही आज की पहली अपडेट की तरफ चलते हैं। आज की पहली अपडेट Pakistan की तरफ से है। अब आप सोचें कि साल की पहली अपडेट में हम Pakistan का नाम क्यों इंक्लूड कर रहे हैं। दरअसल बात ही कुछ ऐसी है, मतलब आपको मजा आने वाला है। वो एक कहावत है ना कि china का माल चले तो चांद तक और ना चले तो शाम तक। अब अभी Pakistan के साथ कुछ ऐसा ही हुआ है। अब Pakistan मोस्टली अभी अपनी सर्विस में ज़्यादातर डिफेंस नीड्स को पूरा करने के लिए china के ऊपर डिपेंडेंट है और ज़्यादातर चाइनीज इक्विपमेंट्स को अपने सर्विस में इंडक्ट कर रहा है। लेकिन जैसे कि जो चाइनीज इक्विपमेंट्स होते हैं इनकी क्वालिटी हमेशा ख़राब रहता है और ये इशू Pakistan पहले भी फेस कर चुका है, लेकिन वो सब छोटे मात्रा में पाए गए थे। लेकिन अभी कुछ ऐसा हुआ है जिससे Pakistan को ज़रूर एक बहुत बड़ा सदमा लगने वाला है, क्योंकि रिसेंट मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक Pakistan की तरफ से अभी अपनी सभी ZDK-03 awacs या काराकोरम ईगल अवेक्स को रिटायर करने का फैसला किया गया। अब आप सोचेंगे कि इसमें कौन सी बड़ी बात है, हो सकता है ये एयरक्राफ्ट पुराने हो चुके होंगे तो उनको रिटायर किया जा रहा है, लेकिन असली मजे की बात यहीं पर छुपा हुआ है। ये जो ZDK-03 या काराकोरम ईगल अवेक्स हैं ये चाइनीज ओरिजिन अवेक्स है, जिनको Pakistan की तरफ से 2011 से 2015 के बीच एक्वायर किया गया था और तब ये क्लेम किया गया था कि जो अवेक्स थे ये Pakistan के एग्जिस्टिंग साब एरे अवेक्स के मुकाबले बेहतर रेंज को प्रोवाइड करने वाले थे। लेकिन सर्विस में इंडक्ट होने के 10 साल पूरा होने के अंदर ही Pakistan की तरफ से अभी इसको अपने सर्विस से रिटायर करने का फैसला किया जा रहा है। इसके पीछे क्या स्पेसिफिक रीजन थे ये तो अभी तक पता नहीं चला है, लेकिन कुछ स्पेकुलेशन के मुताबिक इसके पीछे कई रीज़न हो सकते हैं जिस वजह से Pakistan अब इसको रिटायर कर रहा है। पहले तो एयरक्राफ्ट में बार बार टेक्निकल इशूज सामने आ रहे थे जिनको china की तरफ से फिक्स करने में Pakistan को मदद नहीं किया जा रहा था या Pakistan की तरफ से इफेक्टिवली इनकी टेक्निकल इशू को सॉल्व करने में परेशानी हो रही थी, जिस वजह से इनकी रिलायबिलिटी इशू बहुत ही ख़राब पाया गया था, यानी कि इनकी सर्विस अवेलेबिलिटी बहुत ही ख़राब पाया गया था। इसके बाद इनकी ऑपरेटिंग कॉस्ट भी Pakistan को एग्जिस्टिंग साब के एरिया एवेक्स के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा पड़ रहे थे और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह था कि इन एवेक्स को Pakistan चाहकर भी अपनी एग्जिस्टिंग सिस्टम्स और एयर डिफेंस नेटवर्क के साथ इंटीग्रेट नहीं कर पा रहा था और ये एक तरीके से Pakistan के एग्जिस्टिंग प्लेटफॉर्म के साथ कॉम्पैक्टेबल नहीं हो रहा था, जिस वजह से अभी इनको रिटायर करने का फैसला किया जा रहा है। इसके अलावा कुछ रिपोर्ट की तरफ से भी क्लेम किया गया था कि लगभग पाँच महीने पहले ही Pakistan की तरफ से अपनी ZDK-03 awacs को china भेजा गया था, जहां पर इनकी मिड लाइफ रिफिट या अपग्रेड होने वाला था, लेकिन अभी पता चला कि इनको वापस Pakistan की तरफ से ग्राउंडेड ही रखने का फैसला किया जा रहा है। यानी कि अब से Pakistan के पास कुल मिलाकर पाँच छह अवेक्स होने वाले, जो कि साब की एरिया अवेक्स होने वाले। तो कुल मिलाकर अभी Pakistan की जो अवेक्स की स्ट्रेंथ है वो भारत के मुकाबले थोड़ा कम ही रहने वाला है।
अगला अपडेट इंडियन आर्मी की तरफ से है और आजकल हर सर्विस में ड्रोन्स और एआई को शामिल करने की कोशिश किया जा रहा है, जिससे ह्यूमन लोड को काफ़ी हद तक कम किया जा सकेगा। अब इसमें आर्मी पीछे रहना नहीं चाहता है। अभी तक आपने देखा होगा हम एयर में और वाटर में ड्रोन्स का इस्तेमाल करना शुरू कर चुके हैं, यानी कि नेवी और एयरफोर्स अभी अपनी normal daily to daily mission में इनका इस्तेमाल करना स्टार्ट कर चुका है, ड्रोन्स को डिप्लॉय करना शुरू कर चुका है। अब इस रेस में आर्मी भी पीछे रहना नहीं चाहता है, लेकिन आर्मी का जो मेजर ऑपरेशन होता है वो लैंड पर होता है। हालांकि आर्मी की तरफ से भी अपनी सर्विस में अभी ड्रोन्स को इंडक्ट किया जा रहा है, अलग अलग कैटेगरी के ड्रोन्स को इंडक्ट किया जा रहा है, लेकिन अभी आर्मी की तरफ से अपनी लैंड बेस्ड ऑपरेशन में भी लैंड बेस्ड रोबोट को इस्तेमाल करने का फैसला किया जा रहा है, जो कि एआई और रिमोटली ऑपरेटेड सिस्टम होने वाले हैं। ये रोबोट्स बहुत Offensive और डिफेंसिव ऑपरेशन करने के काबिल होने वाले हैं और ये भी किसी भी तरह के वेदर और ख़राब कंडीशन में ऑपरेट करने वाले हैं, जहां पर नॉर्मल जवानों को डिप्लॉय करने में हमको काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ेगा। अभी ऐसे ही रोबोट्स को डेवलप करने के आर्मी की तरफ से ग्रीन सिग्नल को दिया जा रहा है। अभी robots AI based autonomous robots भी होने वाले हैं, जिस वजह से इस सिचुएशन के हिसाब से अपना खुद का डिसीजन भी ले पाएंगे। और इसी चीज़ को लेके अभी थोड़ा डिबेट चल रहा है, क्योंकि हालांकि एआई और रोबोट्स एक ह्यूमन के मुकाबले कई चीज़ों को बहुत ही तेज़ी के साथ प्रोसेस कर सकते हैं और फास्टर डिसीजन को ले सकते हैं, लेकिन कभी कभार टफ सिचुएशन में ह्यूमन का जो डिसीजन होता है वो सही होता है, जो कि शायद ही एआई सही तरीके से प्रोसेस नहीं कर पाएगा। और इसमें एथिकल क्वेश्चन भी यहाँ पे उठ रहे हैं। बाकी अगर रिमोट ऑपरेटेड रोबोट की बात करें तो इनको आसानी से सर्विस में शामिल किया जा सकता है और हमारी एग्जिस्टिंग प्लेटफॉर्म के साथ इनको मिक्स करके इस्तेमाल किया जा सकता है। अगला अपडेट सुखोई की तरफ से, जो कि फिलहाल हमारी एयरफोर्स का बैकबोन एयरक्राफ्ट है और अभी लगभग इंडियन एयरफोर्स में 260 सुखोई ऑपरेशनल हैं, जिनको ओरिजिनली 2035 से 2040 के बीच रिटायर करने का प्लान किया गया था, जिनको एमका से रिप्लेस किया जाता, लेकिन अभी इसमें कुछ बदलाव करने का फैसला किया जा रहा है। कुछ दिन पहले आपने सुना होगा कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ से अभी अपनी 260 में से 150 सुखोई को भी सुपर सुखोई स्टैंडर्ड में अपग्रेड करने का फैसला किया जा रहा है, जिनको 2025 से 2027 के बाद ऑफिशियली अपग्रेड करना स्टार्ट किया जाएगा और पहले बैच में करीब 84 सुखोई को सुपर सुखोई स्टैंडर्ड में अपग्रेड किया जाएगा और इसके लिए अप्रूवल भी दिया जा चुका है। और इन सभी 150 सुखोई को सुपर सुखोई स्टैंडर्ड में अपग्रेड करने के लिए हमें वैसे भी 2030 से ज़्यादा का समय लग जाएगा। तो अगर इनको मॉडर्न स्टैंडर्ड में अपग्रेड करने के बाद भी हम इनको बस 5 से 10 साल के आसपास इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद इनको रिटायर कर देते हैं, तो इनको अपग्रेड करने के लिए हमने जो एक्स्ट्रा पैसे इन्वेस्ट किए थे उसका सही फायदा हमको नहीं मिल पाएगा। इसी वजह से अभी सुपर सुखोई अपग्रेड के बाद सुखोई की सर्विस लाइफ को भी एक्सटेंड करने का फैसला किया जा रहा है। और अभी सभी सुखोई जिनको सुपर सुखोई स्टैंडर्ड अपग्रेड किया जाएगा उनकी सर्विस लाइफ को करीब 20 साल तक एक्सटेंड करने का फैसला किया गया। यानी कि अगर पहले सुखोई को 2035 के बाद रिटायर करना शुरू किया था तो अभी इनको 2050 के आसपास भी ऑपरेट किया जाएगा।
और इनकी सर्विस एक्सटेंशन प्रोग्राम को भी सुपर सुखोई प्रोग्राम के अंदर इंक्लूड करने का अहम रखा जा रहा है, जिसमें एयरक्राफ्ट की जो मेन एयरफ्रेम होगा उसको मजबूत किया जाएगा ताकि ये और 20 साल तक आसानी से ऑपरेट कर पाएंगे। और हमें भी इससे इसको फर्दर अपग्रेड करने के बाद इसका सही फ़ायदा मिलने वाला है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।